इस लेक्चर के अंदर हम देखने वाले हैं कि central tendency क्या होती है। आपने डेटा को मेजर कर लिया, मेजर करने के बाद आपने बहुत ज़्यादा चीज़ें देख ली कि डेटा इंटीजर का होता है, न्यूमेरिक होता है, कैटेगोरिकल होता है, क्वालिटेटिव होता है, क्वांटिटेटिव होता है, and there are many other concepts जो आपने अभी देखे। लेकिन डेटा की central tendency क्या होती है? central tendency से मुराद है, जैसे आप समुंदर में अगर सफ़र करें ना तो एक नॉर्दर्न स्टार होता है, नॉर्थ स्टार भी उसे बोला जाता है अक्सर औकात। तो वो जो सितारा होता है उससे आप अपनी मैपिंग कर सकते हैं, यानी कि उसको देखते हुए अपना जर्नी जो है वो कंटिन्यू करते हैं, ठीक है। या एक कंपस ले लें, कंपस आपको बताता है कि अब आगे क्या करना है, राइट जाना है, लेफ्ट जाना है, ऊपर जाना है, नीचे जाना है। तो central tendency भी इसी तरीके से आपकी हेल्प आउट करती है। central tendency, आपने जितना भी डेटा मेजर कर लिया है उसको अगर आप एक, दो या तीन वैल्यूज़ या डिपेंड करता है कि बहुत ही मिनिमम नंबर्स के साथ अगर प्रेजेंट करना चाहें, रिप्रेजेंट करना चाहें, तो उसको हम central tendency बोलते हैं। अब हम मैं अपनी स्क्रीन आपके साथ शेयर करता हूँ and then we will see कि इसमें किस किस्म की जो क्वालिटीज़ हैं वो पाई जाती हैं। स्क्रीन आपके सामने आपको नज़र आ रही होगी। यहाँ पे हम देखते हैं आपके central tendency किस तरीके से मैटर करती है and why do we need to care about central tendency, ठीक है। और okay, central tendency, central tendency क्या होती है? एक ऐसा पॉइंट जिसके इर्द गिर्द सारा डेटा इकट्ठा होता है। फॉर एग्जांपल ये मेरा एक पॉइंट मैंने लगा दिया, अब जितना भी डेटा मैंने कलेक्ट किया है अभी तक वो इसके इर्द गिर्द इकट्ठा होना स्टार्ट हो गया, ठीक है। ये डेटा इकट्ठा होना स्टार्ट हो गया जी उसी पॉइंट के इर्द गिर्द, यानी कि एक ऐसा पॉइंट जिसके इर्द गिर्द सारे के सारा डेटा इकट्ठा हो रहा है। इस पॉइंट को आप मिठाई का डब्बा समझ लें, मिठाई के डब्बे के इर्द गिर्द आप काउंट करना चाहते हैं कि कितनी मक्खियाँ इकट्ठी होती हैं। So you can have an idea, जब आप उसे ओपन करेंगे तो इस तरीके से मक्खियाँ भिन बनाती हुई इसके पास पास आएंगी, और जिन मक्खियों का दिल नहीं करेगा मिठाई को खाने के लिए वो इस तरीके से दूर दूर जाएंगी। सो एट the end अगर हम इसको गौर से देखें तो हमारे पास जो मिठाई का डब्बा है उसको अगर हम यहाँ पे कंसिडर करें, ये वाली मक्खियाँ ये इस तरीके से आ रही हैं और ये हमारे डेटा पॉइंट्स हैं क्योंकि हमारा हाइपोथेसिस है कि कितनी मक्खियाँ आ रही हैं, सो ऑन बाकी चीज़ें। सो ये करते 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 आप देख रहे होंगे कि क्या हो रहा है, आपके सेंटर पॉइंट के इर्द गिर्द डेटा ज़्यादा इकट्ठा हो रहा है, यानी कि इस एक पॉइंट के इर्द गिर्द ज़्यादा डेटा है और जैसे आप इस पॉइंट से दूर जा रहे हैं आपका डेटा कम होता जा रहा है, ठीक है। तो central tendency यही चीज़ है कि अगर आप इस पॉइंट को डिस्क्राइब कर दें तो आप पूरे डेटा का आइडिया बता सकते हैं लोगों को कि सेंटर क्या है डेटा का, यानी कि centre of the data, centre ऑफ डेटा, यानी कि डेटा का जो सेंटर है बिल्कुल उसको हम central tendency बोलते हैं। central tendency की और भी काफ़ी एग्जांपल्स हैं और बहुत ज़्यादा इसकी जो डेफिनेशंस भी पाई जाती हैं, बट मैं आपको यहाँ पे एक छोटा सा आइडिया देता हूँ कि central tendency को आप और किस तरीके से लिख सकते हैं। मैं इसको थोड़ा सा नीचे कर लेता हूँ और इसको हम पढ़ते हैं मिलके, and then I will explain this concept in detail. अब यहाँ पे अगर आप चेक करें, so central tendency is a way to describe the center of the data set, जो मैंने अभी आपको बताया। It's like finding the heart of a city. एक सिटी का हार्ट जहां पे ज़्यादा देर लोग रुके रहते हैं या ज़्यादा रश पड़ा रहता है, उसको हम सेंटर बोल सकते हैं। आपने सिटी सेंटर का लफ्ज़ बहुत दफ़ा सुना होगा कि शहर के बिल्कुल वस्त में, जैसे फैसलाबाद में क्लॉक टावर है, ठीक है, क्लॉक टावर जो है वो घंटा घर गिना जाता है और इसके इर्द गिर्द एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ बाज़ार निकलते हैं, ठीक है। सो ये सेंटर माना जा सकता है। आप अगर फैसलाबाद को उस एक सेंटर में पहुंच जाएं तो आप आठ के आठ बाज़ारों की तरफ मूव कर सकते हैं। अनदर वे कि आप क्या करें, the spot where everything comes alive, एक ऐसी चीज़, एक ऐसा स्पॉट जहां पे सब कुछ अलाइव हो जाता है, इस चीज़ को हम बोलते हैं central tendency. In data terms, data के टर्म्स के अंदर it's the point around which the data clusters. जैसे मैंने आपको दिखाया मिठाई का डब्बा रखा और साइडों पे चीज़ें आना शुरू हो गई। This is, think of it as a way to summarize a whole lot of numbers with just one value. ठीक है, जब आप एक पूरे एक डेटा सेट को सिर्फ एक वैल्यू के साथ प्रेजेंट करना चाहते हैं, then you can do that by using central tendency. So अब central tendency की आपको समझ लगी कि डेटा का जो सेंटर है, central tendency, वो डेटा का सेंटर है। ऑब्वियसली इसको बयान करने के लिए आपको कुछ, ज़ाहिर बात है डेटा के सेंटर का कोई नाम भी तो होगा ना। जैसा मैंने आपको बताया कि फैसलाबाद सिटी का क्या नाम है सेंटर का, जी क्लॉक टावर या घंटा घर उसको बोला जा सकता है। इसी तरह आप अपने अपने सिटीज़ का बताइए कि आपके सिटीज़ का सेंटर क्या है, किस एक चीज़ से मशहूर है आपके सिटी का सेंटर। जब आप वो बताएंगे then you will have an idea कि उस एक डेटा पॉइंट के ऊपर बहुत ज़्यादा लोग इकट्ठे हो जाते हैं। ठीक है, so this is how you can define a central tendency. अब हमारे पास तीन मेजर चीज़ें हैं जिससे central tendency जो है वो डिफाइन होती है। पहली होता है जनाब, पहला होता है मीन, एम ई ए एन, हम इसको एवरेज भी बोलते हैं, एवरेज, ठीक है, एवरेज, ये हो गया मीन। दूसरा हमारे पास होता है मीडियन, ठीक है, और तीसरा हमारे पास होता है मॉड।
एवरेज या मीन ये किस तरीके से होता है, मीडियन क्या होता है और मॉड क्या होता है, इसको हम अब बारी-बारी देखेंगे। अब अगर हम मीन की बात करें तो मीन का मतलब ही ये है कि जितनी चीज़ें हैं आपके पास और जितने नंबर ऑफ कैंडिडेट हैं उनमें इक्वली डिवाइड कर दें, ठीक है। फॉर एग्जांपल हमने क्या किया है, हमने सारी की सारे चीज़ों को जमा किया और उनके नंबर पे डिवाइड कर दिया, इसको हम बोलते हैं ऑन एन एवरेज, एवरेज या मीन, ठीक है। मीडियन होता है सेंटर ऑफ दैट डेटा, अगर आप डेटा को सॉर्ट कर लें उसका सेंटर। मॉड होता है जो रिपीटेडली वैल्यूज आ रही हैं, ठीक है, रिपीटेडली जो वैल्यूज आ रही हैं। अब इनको बारी-बारी देख के हम समझेंगे कि ये central tendency को किस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं and how we can actually have an idea कि मीन, मीडियन और मॉड में फ़र्क क्या है। फिर हम ये भी देखते हैं कि मीन, मीडियन, मॉड के अलावा central tendency क्यों मैटर करती है। सो, सबसे पहली चीज़ मैं आपको ये बता दूं कि तीन, तीन इसकी मेन टर्म है, मीन, मीडियन एंड मॉड। इसके अलावा central tendency के जो फ़ायदे हैं पहले वो देखते हैं हम, then I will explain mean, median and mode in more details. सबसे पहला कि इसका जो मेन रोल है ना central tendency का, वो डेटा को प्रेजेंट करने के लिए सिंप्लिसिटी के साथ एक या दो टर्म्स बता देना। मैं एक टर्म की बात करता हूँ, मतलब मीन बता देंगे तो हमें डेटा का पता चल जाएगा कि डेटा किस तरीके से फैला, अ, किस तरीके से सेंटर उसका बना हुआ है। दूसरा, जब आप दो या दो से ज़्यादा चीज़ों का कंपैरिजन करते हैं तब भी आपको एवरेज या मीडियन या बाकी चीज़ों को देखना होता है। तीसरा इसका जो मेन यूज़ है, ये हम यूजेस देख रहे हैं central tendency के। तीसरा जो इसका मेन यूज़ है that is related to decision making. यानी कि मैं एक आइडिया लगाता हूँ कि जनाब मेरी पिछले साल की जो एवरेज सेल है वो 2.5 लाख हुई है per month. I am just giving an idea, ठीक है, पर मंथ इतनी सेल है मेरे पास, तो मेरे पास आइडिया हो जाएगा कि अच्छा इस साल मैंने कम से कम 2.5 लाख से ज़्यादा पर मंथ मैंने लेके जाना है। सो डिसीजन मेकिंग हमारे पास आ जाती है ऑफ डिफरेंट थिंग्स। नंबर 4 पे हमारे पास आता है, जब भी कोई आपने एडवांस एनालिसिस करना होता है उससे पहले आप central tendency या आप सिंपल डेटा को चेक करते हैं और उसको हम बोलते हैं कि जी ये जो central tendency है it can provide us the foundation for advance statistical analysis, advance statistical analysis. समझ आ गई? अब फाउंडेशन से अगर हम देखें कि किसी भी चीज़ की जब बेस हमारे पास आती है तो हम उससे एडवांस चीज़ों पे जा सकते हैं। से फॉर एग्जांपल जब भी आप दो चीज़ों को कंपेयर करेंगे आप उनके मीन्स को कंपेयर कर रहे होते हैं, ठीक है। सो इसी वजह से हमारे पास टेस्ट आते हैं कंपैरिजन ऑफ मीन्स, कंपैरिजन ऑफ मीन्स यानी कि अगर हमने मीन्स को कंपेयर कर लिया, वो हमें बता देंगे कि दो चीज़ें आपस में डिफर कर रही हैं या नहीं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे आपसे हाइट पूछता हूँ लड़कियों की एंड देन हाइट पूछता हूँ लड़कों की, और इन दोनों का मीन लेके मैं उन दोनों को कंपेयर करता हूँ। से फॉर एग्जांपल इसका मीन आता है फाइव फीट फोर इंचेस, इसका मीन आता है सिक्स फीट, तो हमें साफ पता चल रहा है कि दोनों में फ़र्क है, इनके मीन में फ़र्क पता चल गया। Then we can actually consider के इनके सारे डेटा सेट में भी फ़र्क है। So this is kind of comparison जो हम करते हैं, और अक्सर औकात ये तीन वैल्यूज़ का भी होता है, चार का भी, पाँच का भी, और मल्टीपल कंपैरिजन ऑफ मीन्स भी हम करते हैं, मल्टीपल कंपैरिजन ऑफ मीन्स। तो ये जो डिसीजन मेकिंग से भी पहले हम कुछ कंपैरिजन करते हैं वो इसमें बहुत ही हद तक जो अपना रोल अदा करता है, ख़ासतौर पे central tendency. अब इसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि जब भी आप central tendency की बात करते हैं, whenever you are talking about central tendency, तो आप तीन चार चीज़ों को मद्देनज़र रखते हैं। सबसे पहली चीज़ कि डेटा का सेंटर कहाँ है, और इसको भी मद्देनज़र रखते हुए आप दो चीज़ें और देखते हैं, डेटा का सेंटर हो गया और डेटा फैला कितना हुआ है, यानी कि रेंज क्या है उसकी और वेरिएबिलिटी कितनी है, which is coming in our upcoming lectures. तो उसके अलावा हम क्या देखते हैं कि डेटा एक तरफ से पिचका हुआ तो नहीं है। मिसाल के तौर पे अगर आपके पूरे एरिया के अंदर जो घरों की प्राइस है वो से फॉर एग्जांपल बीस लाख रुपया मरला है, मैं एग्जांपल दे रहा हूँ, बीस लाख रुपया पर मरला आपके पास प्लॉट की जो है वो प्राइस चल रही है, लेकिन अचानक से एक बिलियनियर आता है और वहीं पे वो चालीस पचास लाख रुपया पर मरला लेके एक प्लाजा खड़ा कर देता है। तो क्या होना है, एक उस बंदे की वजह से आपकी सोसाइटी की प्राइसेस जो हैं वो बढ़ जानी है। So that is why it's very important to know about many other concepts related to central tendency. अब हम देखते हैं मीन मीडियन मोड क्या होते हैं।